नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। UPPCS 2023 prelims exam समान अध्ययन परीक्षा 14 मई 2023 को ये TEST SERIES-24 है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला TEST SERIES देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है उत्तर प्रदेश PCS, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, तो वहां से आप जाकर प्लेलिस्ट में Practice set या TEST SERIES देख सकते हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर हुए हैं 2022 तक, उसका साल पेपर भी आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल आंसर की के साथ। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। और आज का जो समान अध्ययन का क्वेश्चन लिया गया है वह है आधुनिक भारत के इतिहास से है। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? दिया है स्वदेशी आंदोलन के कारण, या भारत छोड़ो आंदोलन के कारण, या असहयोग आंदोलन के कारण, या सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारण। तो इसमें जो आपका जो राइट आंसर है वह है ए, स्वदेशी आंदोलन के कारण। स्वदेशी आंदोलन के कारण। तो इसमें ए सही हो जाएगा आपका, स्वदेशी आंदोलन के कारण। स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था अगर ये पूछता है तो ये हुआ था 1905 ईस्वी में। 1905 ईस्वी में जो है स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की गई थी। बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप हुई थी ये। और इसमें जो है ब्रिटिश वस्तुओं का बहिष्कार किया गया था या विरोध किया गया था, और स्वदेशी उत्पादन को जो है इसमें प्रोत्साहन भी दिया गया था। तो इसमें जो है दो दल बने थे, एक नरम दल, एक गरम दल। तो गरम दल जो था एक प्रकार का उग्रवादी कह सकते हैं, समर्थक था, और स्वदेशी आंदोलन को पूरे भारत में लागू करना चाहते थे। जबकि नरम दल, जिसको नरम पंथी भी कह सकते हैं, के समर्थक स्वदेशी आंदोलन के सिर्फ बंगाल तक ही सीमित करना चाहता था। यही अंतर था नरम दल और गरम दल में। क्वेश्चन नंबर 2 पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखिएगा, यहां पर दिया है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और उपयुक्त में से कौन सा आपका आंसर सही होगा, ये पूछा जा रहा है इसमें।
दिया है पहला जैसे कथन, इसने ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार और करों की चोरी की वकालत की, तो ये तो गलत है। दूसरा दिया, यह सर्वहारा वर्ग की तानाशाही स्थापित करना चाहता था, ये भी गलत है। तीसरा दिया है इसमें, इसने अल्पसंख्यकों और उत्पीड़ित वर्गों के लिए अलग निर्वाचक मंडल की वकालत की, ये भी गलत है। यानी कि इसमें कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संदर्भ में तीनों गलत है। इसका जो राइट आंसर होगा वह है डी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं। तीसरा नंबर देखिएगा, रौलट सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये पूछा जा रहा है और कूट के माध्यम से आपको सही आंसर इसमें आपको देना है। दिया है रौलट अधिनियम सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर आधारित था, ये तो सही है। कौन सी कमेटी पर आधारित था ये? सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर रौलट अधिनियम जो है लाया गया था। और दूसरा दिया है रौलट सत्याग्रह में गांधी जी ने होम रूल लीग का उपयोग करने का प्रयास किया, ये भी सही है। और तीसरा दिया है साइमन कमीशन के आगमन के विरुद्ध हुए प्रदर्शन रौलट सत्याग्रह के साथ साथ हुए, तो ये तीसरा वाला पॉइंट इसमें गलत है। यानी केवल एक और दो आपका इसमें कथन सही है, तो बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही होगा। तो बी वाला ऑप्शन आपका सही बैठता है इसमें। तो ये अभियान कब चलाया गया था रौलट सत्याग्रह, अगर पूछता है इस टाइप से क्वेश्चन, तो ये 1919 ईस्वी में, यानी 24 फरवरी डेट है इसका। अगर डेट पूछेगा तो 24 फरवरी 1919 को जो है रौलट एक्ट का विरोध किया गया था ये बम्बई में एक सभा के द्वारा, सत्याग्रह सभा के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं, चौथा नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून को तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक मार्च का आयोजन किया? तो नमक कानून को तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक जो है मार्च का आयोजन किया था, किसके द्वारा किया गया था ये पूछा जा रहा है इसमें। ऑप्शन दिया है वी ओ चिदम्बरम पिल्लई या सी राजगोपालचारी या के कामराज या एनी बेसेंट। अप्रैल 1930 में नमक कानून तंजौर तट पर ये किया गया था सी राजगोपालचारी के द्वारा। तो 20 का राइट आंसर हो जाएगा सी राजगोपालचारी के द्वारा। और यह अभियान अगर पूछेगा डेट तो अप्रैल 1930 में है। इसका संचालन पहले ही किया जा चुका था, मार्च में ही, अप्रैल में इसको स्थापित किया गया था। तंजौर में जो है समुद्री तट, तट पर जो है नमक कानून का विरोध किया गया था इसमें। क्वेश्चन नंबर पांच पर आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, उपयुक्त में से कौन सा कथन आपका इसमें सही होगा, ये पूछा जा रहा है। इसमें दिया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी, ये तो गलत है। प्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला जो थी सरोजिनी नायडू नहीं थी। हाँ, प्रथम भारतीय थी ये, ये सही है, लेकिन भारतीय शब्द नहीं जोड़ा तो ये गलत है। पहली जो अगर देखा जाए तो एनी बेसेंट थी, जो 1917 में कलकत्ता अधिवेशन में ये बनी थी, पहली महिला अध्यक्ष कांग्रेस की 1917 में कलकत्ता के अधिवेशन में। सरोजिनी नायडू 1925 में बनी थी, तो ये तो गलत है। दूसरा पॉइंट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, ये तो सही है। प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। और ये अठारह सौ सत्तासी जो तीसरा अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष बने थे, मद्रास अधिवेशन के अध्यक्षता किए थे बदरुद्दीन तैयब जी, जो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे ये। इसमें दूसरा सही है, केवल दो सही है, तो इसका आपका राइट आंसर बी सही हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर छह पर आते हैं, छठा नंबर देखिएगा। स्वदेशी और बहिष्कार पहली बार किस घटना के दौरान संघर्ष की विधि के रूप में अपनाए गए थे? स्वदेशी और बहिष्कार पहली बार किस घटना के दौरान संघर्ष की विधि के रूप में अपनाए गए थे? दिया है बंगाल विभाजन के विरुद्ध, या होम रूल लोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन, या साइमन कमीशन की भारत यात्रा। तो इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वह है ये वाला सही है, बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन। बंगाल विभाजन के विरुद्ध आंदोलन। तो बंगाल विभाजन जानते ही हैं आप लोग, 1905 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं, सातवां नंबर देखिएगा। निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में रैयतवाड़ी बंदोबस्त के प्रारंभ किए जाने के किए जाने से संबंध था या थे? ये पूछा जा रहा है इसमें। सातवां नंबर दिया है लॉर्ड कॉर्नवालिस, तो ये तो नहीं थे। अलेक्जेंडर रीड ये थे, थॉमस मुनरो ये भी थे। दो और तीन वाला ऑप्शन आपका सही होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सातवां का सी। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, आठवां नंबर देखिएगा। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है, उपयुक्त में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है, ये पूछा जा रहा है। कौन सा युग्म जो है इसमें सही सुमेलित है? तो इसमें Radhakant Dev British Indian Association के प्रथम अध्यक्ष थे, ये तो सही है। दूसरा है गुजलू लक्ष्मी नरसु चेट्टी मद्रास महाजन सभा के संस्थापक, ये गलत है। तीसरा इसमें है सुरेंद्रनाथ बनर्जी इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक, ये सही है। तो एक और तीन वाला ऑप्शन आपका सही है। तो आठवां का आपका जो राइट आंसर होगा वह है बी, एक और तीन इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं, नौ नंबर देखिएगा।
भारतीय इतिहास के संदर्भ में द्वैत शासन यानी डायआर्की सिद्धांत किसे निर्दिष्ट करता है? दिया है केंद्रीय विधान मंडल का दो सदनों में विभाजन, ये तो गलत है। दो सरकारों अर्थात केंद्रीय और राज्य सरकारों का शुरू किया जाना, ये भी गलत है। दो शासक समुच्चय, एक लंदन में और दूसरा दिल्ली में, ये तो गलत है हंड्रेड परसेंट। और डी दिया है प्रांतों को प्रत्यायोजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन, डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। द्वंद्व शासन का सिद्धांत यही है कि प्रांतों को जो है प्रत्यायोजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन किया जाता है, तो डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। दस नंबर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के संबंध की घटनाओं पर आपको विचार करना है। ये घटनाओं पर विचार करना है। यहाँ पर दिया है रॉयल इंडियन नेवी में गदर, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ या द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। तो घटनाओं का सही कालानुक्रम क्या होगा ये पूछा जा रहा है। सही कालानुक्रम क्या होगा? तो रॉयल इंडियन नेवी में गदर, डेट अगर आपको याद रहेगा तभी इसको लगा पाएंगे। तो ये हुआ था 1946 ईस्वी में, 1946 में। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ जानते ही हैं 1942 ईस्वी में। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1931 ईस्वी में। कब हुआ था? 1931 में। ये डेट है, इस डेट से अगर सही क्रम लगाएंगे तो सबसे पहले तीसरा नंबर आएगा, तीसरा के बाद दूसरा और इसके बाद तीसरा, दूसरा और पहला। तो तीन दो एक, यानी कि इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वह है सी। सी वाला ऑप्शन आपका सही बैठता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं। 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य था। तो बटलर कमेटी का क्या उद्देश्य था ये पूछा जा रहा है इसमें। केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारिता निश्चित करना, ये तो गलत है। भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की शक्तियां निश्चित करना, ये भी गलत है। सी राष्ट्रीयवादी राष्ट्रवादी प्रेस पर सेंसर व्यवस्था अधिरोपित करना, ये भी गलत है। यानी डी वाला ऑप्शन आपका सही है, भारत सरकार एवं देशी रियासतों के बीच संबंध सुधारना, ये बटलर कमेटी का मुख्य उद्देश्य है जो उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था। क्वेश्चन नंबर बारह पर आते हैं। उन्नीस सौ उनतीस का व्यापार विवाद अधिनियम ट्रेड डिस्प्यूट्स एक्ट निम्नलिखित में से किसका उपबंध करता है? किसका उपबंध करता है ये पूछा जा रहा है इसमें। दिया है उद्योगों के प्रबंधन में कामगारी की भागीदारी, ये गलत है, ये नहीं था। औद्योगिक झगड़ों के दमन के लिए प्रबंधन के पास मनमानी करने की शक्ति, ये भी गलत है। व्यापार विवाद की स्थिति में ब्रिटिश न्यायालय द्वारा हस्तक्षेप, ये भी गलत है। यानी कि डी इसमें सही आपका आंसर, अधिकरणों यानी ट्रिब्यूनल्स की प्रणाली तथा हड़ताल पर रोक लगाना, ये था उन्नीस सौ उनतीस के व्यापार विवाद अधिनियम। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं। तेरह नंबर देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, उपयुक्त में से कौन सा कथन इसमें सही है। दिया है फैक्ट्री एक्ट 1881 औद्योगिक कामगारों की मजदूरी नियत करने के लिए और कामगारों को मजदूर संघ बनाने बनाने देने की दृष्टि से पारित किया गया था, तो ये तो गलत है। दूसरा है एन एम लोखंडे ब्रिटिश भारत में मजदूर आंदोलन संगठित करने में अग्रगामी थी, ये सही है। केवल दूसरा सही है इसमें, तो आपका राइट आंसर बी सही हो जाएगा, तेरह का बी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, चौदह नंबर पर आते हैं। उन्होंने मैजिनी, गैरीबाल्डी, शिवाजी तथा कृष्ण की जीवनी लिखी। वे अमेरिका में कुछ समय के लिए रहे तथा वे केंद्रीय सभा के सदस्य भी निर्वाचित हुए। वे थे, कौन थे इसमें पूछ रहा है, अरविंद घोष, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय या मोतीलाल नेहरू। तो इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वह है सी, लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय ये अमेरिका में रहे थे 1914 से लेकर 19 तक, पाँच वर्ष रहे थे अमेरिका में ये लाला लाजपत राय। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आते हैं। पंद्रह नंबर देखिएगा, संथाल विद्रोह के दांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन द्वारा कौन सा उपाय किया गया था, ये गए थे, ये पूछा जा रहा है इसमें। दिया है इसमें संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन किया, ये तो सही है। दूसरा दिया है किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कानूनी होगा, ये भी सही है। यानी दोनों इसमें सही है, तो आपका राइट आंसर इसमें सी सही हो जाएगा, पंद्रह का सी। क्वेश्चन नंबर सोलह पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक चंपारण सत्याग्रह का अति महत्वपूर्ण पहलू है? अति महत्वपूर्ण पहलू ये पूछा जा रहा है चंपारण सत्याग्रह का। तो दिया है इसमें राष्ट्रीय आंदोलन में अखिल भारतीय स्तर पर अधिवक्ताओं, अभ्यर्थियों और महिलाओं को सक्रिय सहभागिता, ये तो गलत है, ये नहीं था। बी दिया है राष्ट्रीय आंदोलन में भारत के दलित और आदिवासी समुदायों की सक्रिय भागीदारी, ये भी गलत है, दलित और आदिवासी की सक्रिय भागीदारी नहीं थी इसमें चंपारण सत्याग्रह में। सी ऑप्शन देखिए, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में किसान असंतोष का सम्मिलित होना, सी वाला ऑप्शन है इसमें आपका सही बैठता है, सी सही होगा इसका। क्वेश्चन नंबर सत्रह पर आते हैं। 1920 में निम्नलिखित में से किसने अपना नाम परिवर्तित कर स्वराज सभा रख लिया था?
तो किसने अपना नाम परिवर्तित कर 1920 में जो है स्वराज्य सभा रख लिया था, यानी पहले इसका क्या नाम था जो बाद में स्वराज्य सभा रख लिया गया। पहला ऑप्शन दिया है All India Home Rule League, दूसरा हिंदू महासभा, तीसरा साउथ इंडियन लिबरल फेडरेशन और डी है the Servant of India Society. इसमें जो आपका राइट आंसर होगा ए वाला ऑप्शन आपका सही है, All India Home Rule League को जो है बाद में स्वराज्य सभा नाम रखा गया था। तो ए इसका राइट आंसर होगा, सत्रह का ए सही होगा इसमें ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर आते हैं। अट्ठारह नंबर, स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, कौन सा उपयुक्त विचार का यानी कथन सही है। दिया है पहला, इसने देसी शिल्पकारों के कौशल तथा उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान किया, सही है। दूसरा दिया है स्वदेशी आंदोलन एक अवयव के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी, ये भी सही है, यानी एक और दो दोनों सही है, यानी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर आते हैं। उन्नीस नंबर देखिएगा, भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है और कौन सा इसमें जो है आपका कथन सही होगा। पहला दिया है गांधी जी गिरमिटिया इंडे इंडेचर्ड लेबर प्रणाली के उन्मूलन में सहायक थे, ये तो सही है। दूसरा दिया है लॉर्ड चेम्सफोर्ड की वार कॉन्फ्रेंस में महात्मा गांधी ने विश्व युद्ध के लिए भारतीयों की भर्ती से संबंधित प्रस्ताव का समर्थन नहीं किया था, ये तो गलत है, ये समर्थन किए थे, ये गलत है पॉइंट यहाँ पर किया है कि नहीं किया है। तीसरा दिया है भारत के लोगों द्वारा नमक कानून तोड़े जाने के परिणामस्वरूप औपनिवेशिक शासकों द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अवैध घोषित कर दिया गया, तो सही है। एक और तीन वाला ऑप्शन आप इसमें कथन सही है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस का बी। क्वेश्चन नंबर बीस पर आते हैं। बीस नंबर देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है और कौन सा युग्म सही सुमेलित है ये पूछा जा रहा है। कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित है। दिया है सर तेज बहादुर सप्रू अध्यक्ष अखिल भारतीय उदार संघ का, तो सही सुमेलित है। केसी नियोगी सदस्य संविधान सभा के, ये भी सही सुमेलित है। पीसी जोशी महासचिव भारतीय साम्यवादी दल का, यही सभी सुमेलित है, यानी तीनों सही सुमेलित है, तो डी वाला ऑप्शन आपका सही है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर आते हैं। इक्कीस नंबर देखिएगा, भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान, यहाँ पर एक शब्द दिया है उलगुलान अथवा महान उपद्रव, निम्नलिखित में से किस घटना का विवरण था। यहाँ पूछा जा रहा है किस घटना का विवरण था। दिया है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का, या उन्नीस सौ इक्कीस के माफिला विद्रोह का, या उन्नीस सौ उनसठ के नील विद्रोह का, या उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे या उन्नीस सौ के बिरसा मुंडा विद्रोह का, या अठारह सौ उनसठ है ये, या अठारह सौ निन्यानवे। इसमें किस घटना में ये जो है शब्द आया था संदर्भ में उलगुलान, यहाँ पर पूछा जा रहा है उल गुलान।
तो इसमें जो आपका राइट आंसर होगा, उलगुलान ये महान उपद्रव किस घटना का विवरण करता है? तो ये था 1899 से 1900 के बिरसा मुंडा के विद्रोह का। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिरसा मुंडा के विद्रोह का, बिरसा मुंडा के विद्रोह का। क्वेश्चन नंबर 22 पर आते हैं। 22 नंबर, स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश देउस्कर की पुस्तक देशेर कथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। उपयुक्त में से कौन सा सही है, ये पूछा जा रहा है। इसमें कौन सा सही है? पहला दे, इस पुस्तक ने औपनिवेशिक, इस पुस्तक ने जो है औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विजय के विरुद्ध में चेतावनी दी, तो सही है। दूसरा है, इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोक गीतों को प्रेरित किया, भी सही है। तीसरा दिया है, देवसर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया, तो ये गलत है। एक और दो ही ऑप्शन इसमें सही है, ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, तेईस नंबर देखिएगा, गांधी इरविन समझौते में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित था, ये पूछा जा रहा है इसमें। तो इसमें क्या सम्मिलित था ये पूछा जा रहा है। दिया है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के लिए कांग्रेस को आमंत्रित किया गया था, तो ये तो सही है गांधी इरविन समझौते में। दूसरा दिया असहयोग आंदोलन के संबंध में जारी किए गए अध्यादेशों को वापस लेना, ये भी सही है। पुलिस की कैदियों की जांच कर रहे थे गांधी जी की सुझाव स्वीकृति, ये गलत है। चौथा है केवल उन्हीं कैदियों की रिहाई जिन पर हिंसा का अभियोग नहीं है, ये भी सही है। यानी एक, दो और चार वाला ऑप्शन सही है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। तेईस का जो राइट आंसर होगा वह है बी। क्वेश्चन नंबर चौबीस पर आते हैं। भारतीय इतिहास में 8 अगस्त 1942 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथनों में से कौन सा सही है, ये पूछा जा रहा है। दिया है एआईसीसी द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव अंगीकार किए गए, यही वाला कथन आपका सही है, पहला ही। यानी 24 का जो राइट आंसर होगा ये सही है। क्वेश्चन नंबर 25 पर आते हैं और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए। इनमें से कौन अंग्रेजी में अनुदित प्राचीन भारतीय धार्मिक गीति काव्य सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से संबंध है? सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन से संबंध है। बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू, मोहनदास करमचंद गांधी या सरोजिनी नायडू। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है वह है सी, मोहनदास करमचंद गांधी। मोहनदास करमचंद गांधी। 1934 में यह पुस्तक जो है प्रकाशित की गई थी।
तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।